नमस्कार साथियो आज हम बात करेंगे जी हां इंडिया से कैसे लोग फरजी तरीके से दुबई कतर या किसी भी देश में जा सकते हैं जी हां और वो भी थर्ड पार्टी बंगला देश मयामार के लोग जो इंडिया में रहके फरजी डॉकॉमेंट बना के सौधी पहुंच सक हैं उन्होंने अपने बयान में बताया कि UPATS ने नो लोगों को पकड़ा है अब देखे पकड़ने का तरीका ये लोग मुस्लिम लोग हैं जी हां हिंडू के नाम से फरजी डॉकॉमेंट बनाके पास्पॉर्ट बनाके विदेश जाते हैं इसका क्या रिजन हो सकता है क्या इतना बड़ा रिजन है कि एक मुस्लिम आदमी को हिंदू बनके धरम बदल के विदेश जाने पे मजबूर है एक मुस्लिम है मान लीजिए कि बंगला देश का बंगन बंदे हैं इंडिया में बहुत सारे लोग है जी हां जो फरजी तरीके से रहते हैं अगर वो फरजी डो आइकन आउन कर लीजिए वाई फेस्बुक पेज वाले फेज को फॉलो करके रखें ताकि हर रोज आपको विदेश से रेलेटेड नहीं नहीं अपडेट मिलती रहे तो चलिए शुरुआत कर लेते जी हां नाम से बंगला देशी वीवकों को बेजा जाता है दुबई जी ह विदेश बेजने के नाम पे नो लोगों को गिरबदार किया गया इनके जो मैन सरगना है जी हां महफूर्ज रहमान नाम भी बड़ा ठेड़ा है इनको भी गिरबदार कर लिया गया है कलकता में एक मदर से इसको गिरबदार कर लिया गया है यूपी पुलिस ने गिरबदा किया जी हां देखिए ये बंदा 2010 में महफूर्ज रहमान 2010 में अवेद इनलीगल तरीके से बंगलादेश का बंदा था इंडिया में आये था 2010 में और यहां से फर्जी डोकुमेंट बनाके पास्पोर्ट बनाके 2013 में ये बंदा दुबई चला गया था और दुबई से ये मिस्तमी बंदा वापस इंडिया में आके रह रहा था एक मदर्चे में जी हां वहां से इनके लिंक हैं ये लोग मेया मार के और बंगलादेश के मुसलिम लोग हैं मुसलिम बंदों को yolी गज़ने का काम करते थे इसके तो ये त्योटिए मार के अगलवाले की नो डाउट जी हाँ लेकिन हम अगर यहां से सोचें हैं सोचने की बात यह है कि यह लोग हिंदू के नाम से ID क्यों बना रहे थे पासपोर्ट अगर माल लीजिए मुझे फरजी डोकुमेंट बनाना है तो मैं मुसलिम के नाम से क्यों बनाऊंगा भई मैं हिंदू दूसरे के नाम से भी बना सकता हूं अब यह जांच का विसे रहे गा कि क्या रिलिजन हो सकता है अलांकि देखिए जो महफूर्ज जो रह्मान है इसकी जांच में पता लगा है कि इनके लिंक पाकिस्तानी लोगों से भी है जी हां, इनके साथ इनकी बाचित होती रहती है, जो दुबई तब गया था, तब इनके लिंक बने थे, जी हां, बता दू, बारा अक्टूबर को इनके खिलाब में FIA दर जूईती, नो बंदों को गिरबदार कर लिया गया है, मैं जो इनका सरगना था, मदर से से इसको को बनक लग चुकी थी, उन्होंने बीच रास्ते में ट्रेन को रुकवा के आठो बंदों को गिरबदार कर लिया, जी हां, इनके उपर और भी खुलासे होने हैं, जो पुलिस आपको पता है, कुटाई करेगी तो ये लोग आराम से बता देंगे, मैं रिजनी है कि हिंदू के नाम से गलत डॉकॉमेंट बनाके दूसरे देश में जाने का इनका क्या टार्गेट है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये आदमी हिंदू के नाम से दूसरे देशों में जैसे दुबई, साथी अर्बिया, कुएत में किसी भी देश में जायर, वहां पे कुछ गलत काम करें, हि ये ऐसा नहीं होगी, गलत वो कर रहे हैं, नमबर आपका आज है, समझ रहे हैं बात को, तो साब्दान रहने की जुरुत है, सतरक रहने की जुरुत है, अगर आपके पास भी ऐसी कोई न्यूस है, तो आप सेर कर सकते हैं, मिलते हैं नेक्स वीडियो में चीज़ अनकर की सा जेहें जेहें